Hello students, welcome to hello biology. और हम पढ़ रहे हैं ह्यूमन रिप्रोडक्शन के बारे में। और लास्ट क्लास में हमने स्टार्ट किया था femalereproductivesystem और वहां पर हमने पढ़ा था ओवरीज के बारे में। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो बच्चों, महिलाओं के अंदर fallopian tube, uterus और vegina ये तीनों मिलकर निर्माण करते हैं फीमेल एसेसरी डक्ट का। यहाँ पर हम सबसे पहले बात करेंगे fallopian tube की। तो जैसा कि हमें पता है कि fallopian tube का एक पेयर femalereproductivesystem में होता है। तो प्रत्येक जो fallopian tube है वह लगभग 10 से 12 सेंटीमीटर लंबी होती है और यह ओवरी से लेकर uterus तक फैली हुई होती है। ओवरी के जो सबसे नजदीक वाला पार्ट होता है ये दिखने में फनल शेप्ड होता है और इसको इनफंडिबुलम कहते हैं। इनफंडिबुलम के किनारों पे कुछ फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस होते हैं। ये जो प्रोजेक्शंस होते हैं ये हेल्प करते हैं ओवरी से एग कलेक्ट करने में ओव्यूलेशन के बाद जब वो एग को रिलीज करती है। और इन फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस को हम कहते हैं फिम्ब्री। fallopian tube uterus की तरफ जाते जाते वाइड होती जाती है और सबसे वाइडेस्ट रीजन को एम्प्यूला कहते हैं। ये वही रीजन है जहां पर फर्टिलाइजेशन होता है। तो कभी क्वेश्चन पूछा जाए कि फर्टिलाइजेशन किस पोर्शन में होता है fallopian tube के, तो वो है एम्प्यूला। और इससे आगे जाते जाते ट्यूब का जो ल्यूमन है वो नैरो होता जाता है और uterus में ओपन होते ही बहुत नैरो हो जाता है। इस रीजन को इस्थैमस कहते हैं। ये जो इस्थैमस है ये fallopian tube और uterus को साथ में जोड़ने का काम करता है। तो बच्चों अब बात करते हैं uterus की। uterus जिसको वॉम्ब या फिर बच्चेदानी भी कहते हैं, हाँ ये वही रीजन है जहां पर माता के अंदर बच्चा जो है वो ग्रो होता है और पूरे 9 महीने तक ये uterus में रहता है। uterus की अगर बात करें तो uterus दिखने में एक उल्टे पियर के समान होता है। यह पेल्विक रीजन से लिगामेंट के द्वारा जुड़ा होता है जिससे इसे सपोर्ट मिलता है। uterus आगे जाके vegina में ओपन होता है cervix के माध्यम से और cervix कैविटी को सर्वाइकल कैनाल कहते हैं, जो vegina के साथ मिलकर बर्थ कैनाल बनाता है, यानी कि बच्चे के जन्म में इसका बड़ा ही महत्वपूर्ण रोल होता है। यदि आप uterus पर वापस आए तो ये जो uterus है इसकी जो वॉल है वो 3 लेयर्स ऑफ टिश्यूज की बनी हुई होती हैं।
पहली लेयर जो है जिसे हम एक्सटर्नल लेयर कहते हैं वो थिन मेम्ब्रेनस होती है जिसे हम पेरीमेट्रियम कहते हैं। सेकेंड लेयर जो मिडिल लेयर है वो थिक लेयर होती है स्मूथ मसल्स की जिसको हम मायोमेट्रियम कहते हैं। एंड इनर ग्रैंडुलर लेयर जो है उसे हम एंडोमेट्रियम कहते हैं। तो एक्सटर्नल लेयर को हम कहते हैं पेरीमेट्रियम, मिडिल लेयर को हम कहते हैं मायोमेट्रियम और इनर मोस्ट लेयर को हम कहते हैं एंडोमेट्रियम। तो ये तीनों मिलकर बनाती हैं, ये तीनों मिलकर लाइनिंग करती हैं यूट्राइन कैविटी की। यदि हम इसमें बात करें एंडोमेट्रियम तो इसमें हमें साइक्लिक चेंज देखने को मिलता है ड्यूरिंग मेंस्ट्रुअल साइकिल के दौरान। मेंस्ट्रुअल साइकिल के दौरान क्या होता है बच्चों कि जब भी ओवरी जो है वो एग रिलीज करती है, उस पूरे प्रोसेस के दौरान क्या होता है कि जो uterus है ये खुद को तैयार कर लेता है बच्चे को कैरी करने के लिए, लेकिन यदि वो एग को स्पर्म नहीं मिल पाता तो फर्टिलाइजेशन नहीं होता और आगे बच्चा नहीं बनता। तो फिर क्या होता है, ये जो लाइनिंग होती है ये धीरे धीरे रिलीज होती है। vegina के थ्रू ये लाइनिंग जो होती है ये रिमूव होती है और vegina के थ्रू जो वेस्ट होता है ब्लड के साथ बाहर निकलता है, जिसे हम नॉर्मल भाषा में पीरियड्स कहते हैं। तो ये तो बात हो गई एंडोमेट्रियम की। यदि हम बात करें मायोमेट्रियम की, तो इस लेयर का क्या कंट्रीब्यूशन होता है, इसके अंदर स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिलते हैं बच्चे के जन्म के दौरान। तो बच्चों this is all about today's class. मिलते हैं आपसे अगली क्लास में, तब तक के लिए अलविदा, बाय बाय।